Hello everyone, welcome to EduTap. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के हमारे इस सेशन में। और आज के सेशन में हम चर्चा करेंगे आपका एग्जाम ESIC Deputy Director की। इसमें भी एक पर्टिकुलर सेक्शन Numerical Ability, जिसके कुछ इंपॉर्टेंट MCQs हम डिस्कस करेंगे और ये इन MCQs का पार्ट 11 होगा। पार्ट 10 का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और उससे पहले के सारे पार्ट भी आपको जरूर देखने चाहिए, ये आपको निश्चित रूप से एग्जाम में हेल्प करने वाला है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सेशन में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दूं, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें। फ्री कंटेंट और इस लेक्चर की पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर से जरूर जुड़ें, इसका लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एक special offer one time sale EduTap आप लोगों के लिए लेकर के आया है, जिसमें हमारे सभी कोर्सेज जैसे RBI Grade B, SEBI Grade A, NABARD Grade A, ICAR AO, ESIC Deputy Director, IBPS AFO, UPSC APFC, PFRDA Grade A और जितने भी Combo Courses हैं या जितने Individual Courses हैं उन सब पे आपको 50% का फ्लैट ऑफ मिल रहा है, जिसके लिए आपको कोड यूज करना है वन टाइम। तो ये जो कोड है आपका ये फिफ्थ ऑफ दिसंबर तक वैलिड होगा और ये this offer will not be repeated, ये ना पहले आई है सेल ऐसी है ना आगे आने वाली है। तो ये आप लोगों के लिए एक अपॉर्चुनिटी है कि आप इसको ग्रैब करके इन कोर्सेज से जुड़िए और अपनी तैयारी को एक बहुत मुकम्मल गति से आगे बढ़ाइए। निश्चित रूप से सफलता आपको जरूर मिलेगी। इन सभी कोर्सेज का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो पहला क्वेश्चन आप सबकी स्क्रीन पे आ गया है भाई। क्वेश्चन के अंदर हमें बताना है what will come in place of question mark. तो सीरीज का एक क्वेश्चन है, बार बार मैं कंसेप्ट रिपीट नहीं करूंगा, इस टाइप के बहुत कंसेप्ट मैं आपको बता चुका हूं। अब यहां से डायरेक्टली हम इसको सोल्व करने वाले हैं। तो ऐसी सीरीज को देख के ही छोटी छोटी वैल्यूज है, तो बेसिक कैलकुलेशन अगर आपकी अच्छी है तो आपको आइडिया आ जाएगा कि कैसे इनको सोल्व करना है। जैसे 6 से 9 पे गए तो इंटू वन पॉइंट फाइव हो रहा है, 9 से 18 पे गया तो इंटू टू हो रहा है, 18 से 45 पे जाऊं तो इंटू टू पॉइंट फाइव हो रहा है। तो सेम देखो यहां से इंटू वन हुआ होगा क्योंकि सभी का जो डिफरेंस है वो पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव इंक्रीज हो रहा है। तो that means यहाँ पे 6 आया होगा, तो यहाँ पे इंटू पॉइंट फाइव और ये पूरी एक लॉजिकल सीक्वेंस बन जाती है हमारी। तो that means in the place of question mark there will be 6। तो that means option C is the right answer. Clear है सभी को? नेक्स्ट क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन हमने सीरीज से ही लिया है जहां पे आपको 34, 18, 10, 6, क्वेश्चन मार्क 3, तो क्वेश्चन मार्क की जगह पे बताना क्या आएगा। अब देखो यहाँ पे सीरीज डिक्रीज हो रही है, तो जब भी सीरीज डिक्रीज होगी तो हमेशा किसका केस बनेगा भाई, केस बनेगा डिवाइड वाला लॉजिक लगेगा। तो यहाँ पे अगर इसको मैं 2 से डिवाइड कर रहा हूं तो 17 मिलता है, बट हो सकता है कि प्लस में 1 हो शायद। यही सेम लॉजिक मैं आगे लगाऊं तो 18 बाई टू नाइन होगा, प्लस 1 करेंगे तो 10 होगा। सेम यहां से देखो divide by two five plus one six होगा, तो 6 डिवाइड बाय 2 3 प्लस 1 क्या होगा 4। और सेम यहाँ पे अगर देखेंगे तो डिवाइड बाय 2 प्लस 1, तो ये भी एक लॉजिकल सीक्वेंस बनती जा रही है। तो that means यहाँ पे आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी। क्लियर है सभी को भाई? चलिए नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए भाई, A man invested a sum at a certain rate of interest on simple interest and he got 60% more amount after 8 year. If he invest rupees 9600 at the same rate of interest on simple interest, then find the total interest he would get after 4 year. देखो अगर उसे 60% मोर अमाउंट मिल रहा है तो दैट मीन्स यहां से क्या हुआ कि जो 8 ईयर का इंटरेस्ट है, 8 ईयर का सिंपल इंटरेस्ट वही तो 60% है। तो दैट मीन्स वन ईयर का जो सिंपल इंटरेस्ट होगा वो कितना होगा भाई, 60% divide by 8 that is 7.5%। जो रेट होती है, रेट क्या होती है, rate is the interest of that particular time, interest of particular time. यानी कि अगर यहाँ पे एक साल का इंटरेस्ट 7.5% है तो मैं बोल सकता हूं कि जो रेट होगी वो भी 7.5% पर एनम होगी। ठीक है भाई। अब वो इस रेट से चार साल का इंटरेस्ट पूछ रहा है, किस पे, 9600 पे। तो 9600 पे 7.5% से चार साल का इंटरेस्ट, तो 9600 का क्या लेंगे, 30%, क्योंकि 7.5 इंटू फोर थर्टी होगा भाई। तो ये हो जाएगा 0 18 27 और एक 28, तो 2880, यानी option B is the right answer. Clear है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, question number four, A is 40% more efficient than B. A की जो एफिशिएंसी है वो बी से 40% ज्यादा है, तो दोनों की जो एफिशिएंसी में रेशियो होगा वो सेवन रेशियो फाइव होगा। क्लियर है? Both together can complete a work in 75 by 8 days. तो हमें पता है कि वर्क इज इक्वल टू होता है टाइम इनटू एफिशिएंसी। ठीक है भाई, तो अब यहां से टाइम अगर दोनों का गिवन है तो आपको एफिशिएंसी भी दोनों की लेनी है। तो दोनों की एफिशिएंसी सेवन प्लस फाइव ट्वेल्व होगी, तो ये फोर से गया टू, ये थ्री, तो दैट मीन्स जो वर्क आ गया वो two twenty five by two unit है। क्लियर है? If A work for first five days, अगर ए पांच दिन काम करता है, एक दिन में सात यूनिट करता है, तो कितना कर देगा, thirty five unit. Remaining work complete by B, तो बी कितना काम करेगा, रिमेनिंग कितना है भाई, two twenty five by two minus thirty five, और बी की एफिशिएंसी कितनी है, फाइव, तो ऊपर बच गया one fifty five divide by two और ये फाइव, फाइव से कटेगा थर्टी वन, तो बी रिमेनिंग वर्क को करेगा fifteen one by two days के अंदर, और ए ने कितना टाइम लिया था, फाइव, तो टोटल टाइम कितना लगा, five plus fifteen one by two, यानी कि twenty one by two days. Option A is the right answer. यही हमसे पूछा है कि in how many days total work will be completed. Clear है सभी को? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए भाई, Train A running at speed of 54 kilometre per hour crosses a platform of length same as that of the train in 36 second. ठीक है, ट्रेन के कंसेप्ट में मैंने बहुत बार आपको बताया है कि डिस्टेंस हमेशा बराबर होता है टाइम इनटू स्पीड के, बट आपको स्पीड और डिस्टेंस ध्यान से लेना होता है। जब भी ट्रेन किसी ऐसे आर्टिकल को क्रॉस करती है जिसकी खुद की भी कोई लेंथ हो, तो वहां डिस्टेंस होता है ट्रेन की लेंथ प्लस जिस आर्टिकल को क्रॉस कर रही है, किसको क्रॉस कर रही है, प्लेटफॉर्म को। तो यहाँ पे जो डिस्टेंस होगा वो ट्रेन की लेंथ प्लस प्लेटफॉर्म होगा। टाइम कितना ले रही है, टाइम ले रही है 36 सेकेंड। स्पीड कितनी है भाई, स्पीड है 54 kilometre per hour. Metre per second में चेंज करूं तो फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर दूंगा। थ्री से गया तो पांच पंद्रह छह के नब्बे पैंतालीस, तो ये हो गया 540 मीटर। बट उसने कहा था कि प्लेटफॉर्म की लेंथ सेम है दैट ऑफ ट्रेन, तो अगर दोनों की लेंथ का सम 540 है तो ट्रेन की लेंथ होगी 270 मीटर और प्लेटफॉर्म की लेंथ भी होगी 270 मीटर। अब आगे कह रहा है कि if train B which is 230 metre long cross the same platform, तो जब ये ट्रेन बी क्रॉस करेगी जिसकी खुद की लेंथ 230 है और सेम प्लेटफॉर्म को क्रॉस कर रही है, तो इस ट्रेन बी को टोटल कितना डिस्टेंस कवर करना है, 500 मीटर। कितने टाइम में क्रॉस कर रही है, 25 सेकंड के अंदर। और हमें बताना है कि स्पीड ऑफ ट्रेन क्या होगी। तो स्पीड तो हमेशा क्या होती है, डिस्टेंस डिवाइड बाय टाइम। तो स्पीड आ गई 20 मीटर पर सेकंड, बट हमें इसको कन्वर्ट करना है किलोमीटर के अंदर, तो 18 बाय 5 से मल्टीप्लाई करेंगे। क्यों करते हैं, बहुत बेसिक कंसेप्ट है, आपको पता होना चाहिए। तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है सभी को? नेक्स्ट क्वेश्चन भाई, four year ago ratio of age of A and B was three ratio four. अगर चार साल पहले की बात करें तो ए और बी की एज में जो रेशियो है फोर ईयर एगो वो थ्री रेशियो फोर है। तो मैं बोल सकता हूं कि ये थ्री एक्स होगा तो ये फोर एक्स होगा भाई। अगर प्रेजेंट एज की बात करें, प्रेजेंट एज, तो ए की एज थ्री एक्स प्लस फोर होगी और बी की एज फोर एक्स प्लस फोर होगी। बट वो क्या कह रहा है, average of present age of A B and C is twenty six. तो ए बी और सी की जो प्रेजेंट एज है उसका सम होगा, एवरेज ट्वेंटी सिक्स है तो सम कितना होगा भाई, seventy eight. And C is eleven year younger than B. अब देखो ए की प्रेजेंट एज कितनी है भाई, थ्री एक्स प्लस फोर, बी की प्रेजेंट एज कितनी है, फोर एक्स प्लस फोर, और सी की प्रेजेंट एज कितनी होगी, सी जो है वो eleven year younger than B है। तो बी से अगर इलेवन ईयर यंगर है तो बी की प्रेजेंट एज तो फोर एक्स प्लस फोर एक्स में से इलेवन माइनस हो जाएगा, और तीनों की एज का सम कितना है, सेवेंटी एट। तो three x four x four x ये हो गया eleven x, four four four, twelve minus eleven one, तो सेवेंटी एट माइनस वन सेवेंटी सेवन। तो जो एक्स की वैल्यू आ गई ये सेवन आ गई। हमसे पूछ क्या रहा है, what is the present age of B, तो बी की present age four into seven plus four that is thirty two years. ठीक है भाई, तो that means option D is the right answer. Clear है सभी को? चलिए next question.
क्वेश्चन नंबर सेवन देखो भाई, a man deposit ten percent of his salary in PF. किसी की भी जो सैलरी होती है वो हमेशा हंड्रेड होती है, ठीक है। तो ये क्या करता है, पीएफ के अंदर टेन परसेंट डिपॉजिट कर देता है। तो अब उसके पास कितना बच गया भाई, हंड्रेड में से टेन गया, नाइन्टी बच गया। He saves thirty percent of the remaining, जो रिमेनिंग है उसका सेव करता है वो थर्टी परसेंट। तो नाइन्टी का थर्टी परसेंट लेंगे तो ट्वेंटी सेवन। तो अब उसके पास कितना बच गया भाई, उसके पास बच गया sixty three. The ratio of his expenses on medicine and grocery is three ratio four of the remaining salary after saving. तो आफ्टर सेविंग मेडिसिन और ग्रोसरी पे जो रेशियो है वो थ्री रेशियो फोर है, ठीक है। तो इसका सिक्सटी थ्री का, अब अगर सिक्सटी थ्री को थ्री रेशियो फोर में डिवाइड करूं तो थ्री प्लस फोर कितना होगा, सेवन, सेवन की वैल्यू सिक्सटी थ्री, तो वन की वैल्यू नाइन। तो इंटू नाइन करेंगे, मेडिसिन पे खर्च किया ट्वेंटी सेवन, ग्रोसरी पे किया थर्टी सिक्स। बट वो कह रहा है कि if his expenses on medicine was twenty seven hundred, as per the question twenty seven medicine पे है और उसने बोला है ट्वेंटी सेवन हंड्रेड, तो वन की वैल्यू कितनी होगी, हंड्रेड। तो मंथली सैलरी कितना भाई, हंड्रेड, तो हंड्रेड की वैल्यू हंड्रेड इंटू हंड्रेड, तो that is equal to ten thousand. तो ऑप्शन जो ए है वो आपके क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। क्लियर है सभी को भाई? चलें नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट भाई question number eight, in a mixture of milk and water the proportion of milk by weight is sixty percent. If from the 80 gram mixture 20 gram mixture is taken out and 6 gram pure water is added to the mixture, then find the ratio of milk and water in the new mixture. अब वो कह रहा है कि मिल्क और वाटर में का एक 80 ग्राम का एक मिक्सचर है जिसके अंदर मिल्क जो है वो 60 परसेंट है। तो 60 परसेंट अगर 80 का लूंगा तो ये अगर रेशियो में कन्वर्ट करोगे तो ये 60 परसेंट और ये 40 है, तो थ्री रेशियो टू हो गया भाई। तो अगर 80 ग्राम को थ्री रेशियो टू में डिवाइड करना है तो टोटल फाइव की वैल्यू 80 होगी, तो वन की वैल्यू 16, तो थ्री की वैल्यू 48 और टू की वैल्यू 32। तो मतलब इसके अंदर 48 ग्राम मिल्क है और 32 ग्राम इसके अंदर वाटर है। अब वो कह रहा है कि इसमें से 20 ग्राम रिमूव कर दिया, तो जब 20 ग्राम रिमूव करोगे तो मिल्क और वाटर सेम प्रोपोर्शन में ही तो रिमूव होगा। तो जब रिमूव करेंगे तो थ्री प्लस टू फाइव की वैल्यू 20 होगी, तो वन की वैल्यू फोर, तो थ्री की वैल्यू कितनी होगी ट्वेल्व और टू की वैल्यू एट। मतलब इसमें से ट्वेल्व ग्राम मिल्क रिमूव हो गया और एट ग्राम आपका वाटर रिमूव हो गया। And six gram of pure water is added to the mixture, और सिक्स ग्राम प्योर वाटर ऐड कर दें तो पूछ रहा है कि फाइनल रेशियो बताओ मिल्क और वाटर का। तो 48 में से 12 गया तो 36 भाई, और 32 में से 8 गया 24, फिर 6 करेंगे तो 30। तो जो अगर 6 से कैंसिल कर दूं तो जो रेशियो होगा वो कितना होगा, सिक्स रेशियो फाइव। तो ऑप्शन बी आपके क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है जी? चलिए नेक्स्ट।
तो ये दो क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क है, तो ये वाला क्वेश्चन भी आपके लिए होमवर्क है। क्वेश्चन नंबर नाइन इजी क्वेश्चन है, सिर्फ फॉर्मूले आपको पता होने चाहिए स्फेयर और सिलेंडर का, ठीक है भाई। और क्वेश्चन नंबर टेन भी आप लोगों के लिए होमवर्क है, यहाँ से आपको पार्टनरशिप का बेसिक कंसेप्ट मालूम होना चाहिए। ये सब चीजें हम बार बार पढ़ चुके हैं काफी टाइम, इसलिए हमने होमवर्क के रूप में रखी है, ठीक है। चलिए, तो थैंक यू वेरी मच, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया सेशन से जुड़ने के लिए। आपकी कोई भी क्वेरी है दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं सुबह दस बजे से शाम के सात बजे तक, या hello at the rate EduTap dot co dot in पे आप हमें कभी भी twenty four into seven mail कर सकते हैं, ठीक है। उम्मीद करूंगा सेशन आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए, और जो स्टार्टिंग में मैंने आपको हमारी वन टाइम सेल के बारे में बताया था उसके तहत जुड़ करके आप हमारे कोर्सेज को ज्वाइन करिए और अपनी तैयारी को बहुत तेज गति से आगे बढ़ाइए, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।